जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study 24 Jharkhand YouTube channel में। दोस्तों मैं आज इस वीडियो में आप सभी Jharkhand बोर्ड के class 9th के छात्रों के बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए 5 मई को होने वाले मैथ के Model Paper Set 2 के सभी 40 प्रश्नों का उत्तर लेकर आया हूं। और आज मैं इस वीडियो में मैथ के सभी प्रश्नों को उत्तर एक एक करके सॉल्व करके आप सभी छात्रों को बताऊंगा, इसलिए आप सभी छात्र हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक एक करके सभी प्रश्नों के उत्तर को देखते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहला सवाल से। पहला सवाल क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा अभाज्य संख्या है? ऑप्शन ए दिया हुआ है दो, ऑप्शन बी एक, option C zero, option D चार। तो आपको याद रखना है कि दो क्या है, एक अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा अभाज्य संख्या है? तो दो एक अभाज्य संख्या है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है, दो पूर्णांकों का गुणनफल हमेशा क्या होता है? तो याद रखना है दो पूर्णांकों का गुणनफल हमेशा क्या होता है, एक पूर्णांक होता है। दो पूर्णांकों का गुणनफल क्या होता है, एक पूर्णांक होता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। तीसरा नंबर सवाल, पाई किस प्रकार की संख्या है? तो पाई किस प्रकार की संख्या है? तो याद रखना है कि पाई एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है, अपरिमेय संख्या है। तो ऑप्शन में दिया नहीं हुआ है, तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। पाई क्या है, यह एक अपरिमेय संख्या है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। चार नंबर सवाल है, वास्तविक संख्या होती है। वास्तविक संख्या परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या दोनों होती है, ठीक है ना। वास्तविक संख्या क्या होती है, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या दोनों होती है। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, वास्तविक संख्या परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या होती है। नेक्स्ट सवाल पाँच नंबर सवाल है, दो तथा तीन के बीच में से कौन सा परिमेय संख्या है? दो और तीन के बीच कौन सा परिमेय संख्या है? ऑप्शन दिया हुआ है ए में पाई, बी में रूट अंडर थ्री, सी में दिया हुआ पाँच बटा तीन और डी में दिया हुआ पाँच बटा दो। तो दो और तीन के बीच, दो और तीन के बीच ऑप्शन डी हो जाएगा पाँच बटा दो, यानी पाँच बटा दो इसको डिवाइड करेंगे क्या आ जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो क्या आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, ये दोनों के बीच है, दो और तीन के बीच है टू पॉइंट फाइव, इसलिए इसका राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। छः नंबर सवाल है, दो के पावर माइनस थ्री बराबर क्या होगा? तो दो के पावर माइनस थ्री है, तो क्या करेंगे, इसको लिखेंगे सबसे पहले, इसको किस तरह लिखेंगे, वन बाय दो के पावर थ्री, माइनस है बटा के इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, ठीक है। अब इसको लिखते हैं एक और दो का क्यू कितना होता है आठ, तो एक बटा आठ, कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, सी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर एक बटा आठ, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। सात नंबर सवाल बोल रहा है इनमें से कौन सा एक बहुपद है? तो बहुपद दोस्तों सी नंबर ऑप्शन में होगा, टू एक्स, टू एक्स के पावर फाइव प्लस थ्री एक्स के power four plus four x plus three, यह एक बहुपद है। बाद, बाकी ऑप्शन में दिया हुआ है two x square plus three x के पावर माइनस वन है, जो नहीं होगा। फिर यहाँ दिया हुआ है फोर बाई एक्स, यह भी नहीं होगा। और यहाँ भी दिया हुआ four by root under x, जो एक बहुपद नहीं होगा। तो इनमें से ऑप्शन सी नंबर दिया हुआ है टू एक्स के power five plus three x के power four plus four x plus three, ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। आठ नंबर सवाल, आठ नंबर सवाल क्या बोल रहा है, निम्न में से कौन सा बहुपद का एक शून्यक दो है, ठीक है ना, एक शून्यक दो है। तो ऑप्शन से चेक करेंगे, बी नंबर ऑप्शन चेक करते हैं, यानी एक्स माइनस दो बराबर जीरो, तो क्या हो जाएगा, एक्स बराबर दो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, B number option x minus दो। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर, नाइन नंबर सवाल, बहुपद x square minus three x cube minus five x का घात क्या होगा। तो घात निकालते कैसे दोस्तों, जो जिसका पावर सबसे अधिक होता है वो मेरा घात हो जाएगा। तो सबसे पावर अधिक किसका दिया हुआ है, एक्स क्यू का दिया हुआ है, यानी एक्स के पावर तीन घात दिया हुआ है, तो इसका राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, तीन घात है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर, दस नंबर सवाल, यदि पी एक्स बराबर five x square minus two x plus seven तो पी वन का मान निकालना है। ठीक है, तो पी एक्स बराबर दिया क्या हुआ है, five x square minus two x plus seven. अब पी वन का मान पुट कर निकालना है। ठीक है, तो पी वन यानी एक्स का मान कितना, वन लेना है, तो पाँच गुना एक के स्क्वायर माइनस दो गुना एक प्लस सात, तो पाँच और एक का स्क्वायर एक ही हो जाएगा, तो पाँच को एक से गुना करेंगे पाँच, माइनस दो के एक से गुना करेंगे दो प्लस सात। अब इसको इसको जोड़ते हैं, सात पाँच कितना हो गया बारह, में से दो चला गया, कितना बचेगा दस। कौन सा ऑप्शन में है, ए नंबर ऑप्शन में है, इसलिए इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर, ग्यारह number, two x cube minus five x square minus two x plus five में एक्स फोर का गुणांक पूछ रहा है, एक्स फोर का गुणांक, तो इसमें एक्स फोर का एक्स फोर दिया ही नहीं हुआ है, इसलिए इसका गुणांक क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। एक्स फोर का गुणांक नहीं दिया हुआ है, एक्स क्यू का गुणांक दिया हुआ है दो, एक्स स्क्वायर का गुणांक दिया हुआ माइनस फाइव, एक्स का गुणांक दिया हुआ माइनस टू, जबकि एक्स फोर इसमें दिया ही नहीं हुआ है, जिसका गुणांक क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है, बारह नंबर, यदि किसी बहुपद पी एक्स बराबर x square plus x minus two को एक्स प्लस टू से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या बचेगा। तो एक्स प्लस टू से विभाजित करना है, क्या करते हैं, एक्स प्लस टू बराबर जीरो ले लेते हैं, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, माइनस टू, माइनस टू। अब इसको क्या करते हैं, पी एक्स इक्वेशन दिया हुआ है, पी एक्स बराबर x square plus x minus दो, अब ये माइनस टू इसमें एक्स, एक्स बराबर माइनस टू इस इक्वेशन में रख देते हैं, तो माइनस टू के स्क्वायर प्लस फिर माइनस टू फिर माइनस टू, तो दो के स्क्वायर करेंगे, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार और प्लस माइनस माइनस दो और ये माइनस दो, यानी चार माइनस से चार गया, कितना बचेगा, जीरो। तो विभाजित करने पर इसका शेषफल क्या आएगा दोस्तों, जीरो आएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है, x square minus nine x plus k का एक गुणनखंड एक्स माइनस वन हो तो के का मान क्या होगा। एक गुणनखंड दिया हुआ है एक्स माइनस वन, यानी एक्स माइनस वन बराबर ले लेते हैं जीरो, यानी एक्स बराबर आया कितना, वन। अभी एक्स बराबर वन आया, इक्वेशन में हमको बैठा देना है। इक्वेशन क्या दिया हुआ है, x square minus nine x plus k. अब एक्स बराबर वन इसमें रख देना है, एक के स्क्वायर माइनस नाइन गुना एक प्लस के, वो एक माइनस नाइन प्लस के। अब क्या करना है, एक में से इतना बराबर जीरो लेना है, इसमें भी जीरो। अब एक में से नौ गया क्या होगा, माइनस आठ प्लस के बराबर जीरो, तो के बराबर क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, बी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, के बराबर आठ। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। चौदह नंबर सवाल, x square minus x minus six का गुणनखंड क्या हो जाएगा, तो x square minus x minus six. अब इसका गुणनखंड निकालना है, इसको कैसे करेंगे, x square minus three x और plus two x minus six, यानी सिक्स को एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर गुना करके आना चाहिए और जोड़ के माइनस एक्स आना चाहिए। ठीक है, तो उसी, उसी तरह इसको क्या किए, बैठाएं x square minus three x plus two x minus six. अब इससे क्या करते हैं, एक्स कॉमन ले लेते हैं, एक्स कॉमन ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस थ्री, और इससे क्या दो कॉमन ले लेते हैं, प्लस टू कॉमन ले लें तो एक्स माइनस थ्री, तो इसका दो गुणनखंड निकल गया है, एक एक्स माइनस थ्री निकल गया और एक एक्स प्लस टू निकल गया। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन में है एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस टू, ये डी नंबर ऑप्शन में है, इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। पंद्रह नंबर सवाल है दोस्तों, बोल रहा आकृति को देखकर निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये रहा मेरा आकृति। अब इसमें देखते हैं सवाल क्या पूछ रहा है। पंद्रह नंबर सवाल पूछ रहा है, बिंदु एल का निर्देशांक क्या है। तो बिंदु एल का जो निर्देशांक है, एल कहाँ है, एल यहाँ पे है, इसका निर्देशांक एक दिया हुआ माइनस पाँच और एक क्या दिया हुआ माइनस चार। तो माइनस पाँच और माइनस चार, माइनस पाँच और माइनस चार, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया। तो कौन सा ऑप्शन में है, सी नंबर ऑप्शन में है माइनस पाँच और माइनस चार। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। सोलह नंबर सवाल क्या बोल रहा है, बिंदु एस की कोटि क्या है। बिंदु एस की कोटि क्या है, तो एस कहाँ है, एस यहाँ पे है, कोटि बोलेगा तो वाई एक्सिस लेना है। ठीक है, तो बिंदु एस की कोटि क्या है, तो माइनस चार, तो माइनस चार ले लेते हैं। ठीक है, बिंदु एस की कोटि क्या है, फिगर में देख लेते हैं दोस्तों। बिंदु एस यहाँ पे है और इसका कोटि बोलेगा तो क्या होगा, वाई एक्सिस, और वाई एक्सिस में कितना दिया हुआ माइनस चार, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, माइनस चार। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। सत्रह नंबर सवाल क्या बोल रहा है, बिंदु बी की भुज क्या है। बिंदु बी की भुज क्या है, तो बिंदु बी देखते हैं फिगर में, बिंदु बी कहाँ है, बिंदु बी, बिंदु बी के भुज क्या है, तो भुज बोले तो एक्स एक्सिस, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बिंदु बी का भुज क्या है, इसका राइट आंसर हो जाएगा चार। बिंदु भुज, भुज बोले तो एक्स एक्सिस रखना है और कोटि बोले तो वाई एक्सिस याद रखना है। ठीक, तो भुज है यहाँ पे, इसलिए एक्स, यहाँ बिंदु बी का भुज क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, चार, डी नंबर में दिया हुआ है। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल चलते हैं अठारह, अठारह नंबर क्या बोल रहा है, निर्देशांक तीन और माइनस चार द्वारा पहचाना गया बिंदु है। तीन और माइनस चार द्वारा पहचाना गया बिंदु है। ऑप्शन ए में दिया हुआ है एच, बी में एस, सी में बी और डी में एम। तो चेक करते हैं, तीन और माइनस चार कहाँ पे है? तीन और माइनस चार, तो तीन और माइनस चार देखते हैं, तीन पॉजिटिव है और माइनस चार ये दिया हुआ है एस में दिया हुआ है, तीन और माइनस चार कौन सा बिंदु में दिया हुआ है? एस में दिया हुआ है, तो मेरा राइट आंसर हो जाएगा एस हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है तीन और माइनस चार। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। उन्नीस नंबर सवाल क्या बोल रहा है, कार्तीय तल में क्षैतिज रेखा को क्या कहा जाता है? तो क्षैतिज रेखा को क्या कहा जाता है दोस्तों? ये होता है क्षैतिज रेखा, ये होता है वर्टिकल रेखा। क्षैतिज रेखा को क्या बोलते हैं? क्षैतिज को, क्षैतिज को क्या बोलते हैं? हॉरिजॉन्टल, और उधर को क्या बोलते हैं? वर्टिकल। ठीक है, तो क्षैतिज रेखा को क्या बोलते हैं? एक्स, ये होता है एक्स एक्सिस, ये होता है वाई एक्सिस। ठीक है, ये एक्स एक्सिस दिया हुआ है, ये वाई एक्सिस दिया हुआ है, इसको क्षैतिज बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं? उदग्र, इंग्लिश में इसको हॉरिजॉन्टल बोलते हैं और इसको वर्टिकल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा उन्नीस नंबर का? एक्स एक्स। ठीक है, क्षैतिज रेखा को क्या बोलते हैं? एक्स एच बोलते हैं, जबकि वाई एच को क्या बोलते हैं? उदग्र रेखा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल बीस नंबर बोल रहा है, मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है? मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो जीरो होता है, डी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। इक्कीस नंबर सवाल बोल रहा है, यदि दो पाँच रैखिक समीकरण टू एक्स प्लस वाई बराबर के का एक हल है तो के का मान क्या होगा? तो के का मान निकालना है इसमें, तो टू एक्स प्लस वाई बराबर के, यानी एक्स का मान दो लेना है, ये होता है एक्स, ये होता है वाई। एक्स का मान दो लेना है तो दो गुने दो प्लस वाई का मान पाँच लेना है तो पाँच बराबर के, तो यहाँ हो गया दो दूनी चार प्लस पाँच बराबर के, यानी के बराबर कितना आया? नौ। के बराबर कितना है? नौ। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है? सी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है के बराबर नौ। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। बोल रहा दो चार वाला रैखिक समीकरण का मानक रूप क्या है? दो चार वाला रैखिक समीकरण का मानक रूप क्या होगा? तो इसका मानक रूप हो जाएगा A X plus B Y plus C बराबर जीरो। क्या हो जाएगा मानक रूप? A X plus B Y plus C बराबर जीरो। ठीक है, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। तेईस नंबर सवाल क्या बोल रहा है, समीकरण दिया हुआ है two x plus three y plus seven बराबर जीरो। क्या दिया हुआ समीकरण? Two x plus three y plus seven बराबर जीरो। इसको तुलना करना है A x plus B y plus C बराबर जीरो। तो ए बी सी का मान निकालना है। तो ए के सामने कितना दिया हुआ है? दो दिया हुआ है। बी के सामने कितना दिया हुआ है? तीन दिया हुआ है। और सी के सामने कितना दिया हुआ है? सात दिया हुआ है। यानी ए बराबर क्या आ गया? दो, बी बराबर तीन और सी बराबर सात। कौन सा ऑप्शन में है चेक करते हैं। ए बराबर दो, बी बराबर तीन और सी बराबर सात। ये ऑप्शन सी में दिया हुआ है, ए बराबर दो, बी बराबर तीन और सी बराबर सात, इसलिए इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। चौबीस नंबर दिया हुआ x बराबर दो, y बराबर चार, निम्नलिखित में से किस रैखिक समीकरण का हल है, किस रैखिक समीकरण का हल है। अब इसको क्या करते हैं, इसको बनाने के लिए ऑप्शन का सहारा लेंगे, ऑप्शन का सहारा लेते हैं और देखते हैं ऑप्शन कौन सा होगा। अगर इसमें पुट करते हैं तो दो और चार छः, यहाँ सात दिया हुआ है, ये तो नहीं होगा। थ्री एक्स प्लस वाई बराबर सेवन, यानी एक्स का मान दो पुट करते हैं, तीन दूनी छः और चार, छः चार दस, ये भी नहीं होगा। इसमें पुट करते हैं एक्स बराबर दो तो दो और तीन चक बारह, बारह दो चौदह, ये भी नहीं होगा। अब डी नंबर ऑप्शन में पुट करते हैं दोस्तों, एक्स प्लस टू वाई बराबर दस, तो एक्स बराबर दो प्लस दो और वाई का मान चार बराबर, देखते हैं दस आता है कि नहीं, दो प्लस चार दूनी आठ, दस बराबर दस आ गया, इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्या बोल रहे हैं, रैखिक समीकरण four x minus six y बराबर आठ का एक हल होगा। तो क्या करते हैं, four x minus six y बराबर आठ एक इक्वेशन दिया हुआ है। अब इसमें क्या करते हैं, एक्स और वाई का मान बैठाते हैं, जिसमें जो भी ऑप्शन से बैठा के आठ आ जाएगा वो मेरा राइट ऑप्शन होगा। तो चेक करते हैं, ए नंबर ऑप्शन में तीन और तीन दिया हुआ है, यानी एक्स का मान तीन, वाई का मान तीन, इसमें बैठाएंगे तो एक्स का मान तीन, तो चार तीन बारह माइनस और वाई का मान भी तीन करना है तो बारह और छः तीन अठारह, बारह में से अठारह आएगा, माइनस छः बचेगा, ये तो होगा नहीं। बी नंबर ऑप्शन चेक करते हैं, पाँच और दो, इसमें से चार एक्स का मान चार, एक्स का मान पाँच और वाई का मान दो, तो चार पच्चीस बीस माइनस बारह आठ, इससे आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो बी नंबर ऑप्शन पुट करते हैं, चार गुने एक्स का मान कितना पाँच माइनस छः और वाई का मान कितना दो, चार पच्चे बीस माइनस बारह कितना बचेगा आठ बचेगा। ये मेरा सही होगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। छब्बीस नंबर सवाल क्या बोल रहे हैं, यदि बिंदु चार सात टू एक्स माइनस वाई बराबर के द्वारा निरूपित रेखा पर स्थित है तो के का मान क्या होगा। तो क्या करते हैं, इक्वेशन पहले लिख लेते हैं, टू एक्स माइनस वाई बराबर के, जहाँ दिया हुआ है एक बिंदु चार और सात, ये मेरा हो गया एक्स, ये हो गया वाई। तो बोल रहा है के का मान निकालना है, तो एक्स और वाई का मान इसमें बैठा देते हैं, के का मान निकल जाएगा, तो दो गुने चार माइनस वाई का मान कितना दिया हुआ सात बराबर के, चार को दो से गुना करेंगे आठ में से सात गया, कितना बचेगा एक, यानी के का मान कितना निकला एक, जो मेरा कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, सी नंबर ए नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है एक, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। छब्बीस का ए नंबर ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। सत्ताईस नंबर सवाल, रैखिक समीकरण एक्स प्लस थ्री वाई बराबर छः का आलेख वाई अक्ष के किस बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। इस सवाल को बनाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले एक्स अक्ष अगर बोलेगा, अगर एक्स अक्ष एक्स अक्ष अगर बोलेगा तो क्या करना है, वाई बराबर वाई का मान जीरो लेना है, ठीक है। और यहाँ क्या बोल रहा है, वाई अक्ष बोल रहा है, तो वाई अक्ष वाई अक्ष बोल रहा है तो क्या करेंगे, एक्स का मान जीरो लेंगे, ठीक है। अब एक्स का मान जीरो लेंगे, बैठाते हैं इक्वेशन में, एक्स इक्वेशन क्या दिया हुआ है, एक्स प्लस थ्री वाई बराबर छः, यानी एक्स का मान जीरो बैठाते हैं तो जीरो प्लस थ्री वाई बराबर छः, यानी थ्री वाई बराबर छः, तो y बराबर क्या हो जाएगा, y बराबर दो हो जाएगा, ठीक है, तीन दूनी छः, तो y बराबर क्या आया, दो। तो इसका लिखना है बिंदु, एक हो गया x बराबर जीरो और y बराबर दो। कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, डी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, सत्ताईस का डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। अट्ठाईस नंबर सवाल बोल रहा है अस्सी डिग्री का संपूरक कोण का मान क्या होगा। तो संपूरक कोण क्या होता है, दो कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है, ठीक है, दो कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है, दो कोणों का योग, संपूरक कोण क्या किसको बोलते हैं, दो कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री, जिसमें से एक कोण दिया हुआ है अस्सी, तो दूसरा कोण क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी में से घटा देंगे, एक सौ अस्सी में से अस्सी घटाएंगे क्या आ जाएगा, सौ। तो दूसरा कोण क्या आ गया, मेरा सौ आ गया, जो राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। अस्सी डिग्री का संपूरक कोण का मान क्या होगा, यानी सौ डिग्री हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। चलते नेक्स्ट सवाल की ओर, उनतीस नंबर, वह कोण जो जीरो डिग्री से अधिक तथा नब्बे डिग्री से कम हो क्या कहलाता है, तो न्यून कोण कहलाता है, न्यून कोण, न्यून कोण कहलाता है। कितना, जीरो डिग्री से अधिक, जीरो डिग्री से अधिक और नाइन्टी डिग्री से कम, नाइन्टी डिग्री से कम। और जो नाइन्टी डिग्री होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको समकोण बोलते हैं। और जो एक सौ अस्सी डिग्री से नाइन्टी डिग्री से अधिक, नाइन्टी डिग्री से अधिक तथा एक सौ अस्सी डिग्री से कम, एक सौ अस्सी डिग्री से कम, इसको क्या बोलते हैं, अधिक कोण बोलते हैं, ठीक है। याद रखना आपको, अधिक कोण। नाइन्टी डिग्री न्यून कोण किसको बोलते हैं, जीरो डिग्री से अधिक और नाइन्टी डिग्री से कम। समकोण किसको बोलते हैं, नाइन्टी डिग्री होगा तो समकोण बोलेंगे, और नाइन्टी डिग्री से अधिक एक सौ अस्सी डिग्री से कम उसको अधिक कोण बोलेंगे। तो सवाल क्या बोल रहा है, वह कोण जो जीरो डिग्री से अधिक तथा नाइन्टी डिग्री से कम हो क्या कहलाता है, तो न्यून कोण कहलाता है। मेरा राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर, तीस नंबर सवाल, उस कोण की माप क्या है जो संपूरक कोण का दोगुना है। संपूरक कोण क्या होता है, दो कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो एक कोण थीटा लिए, दूसरा कोण क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस थीटा हो जाएगा। अब क्या बोल रहा है कि उस कोण की माप क्या जो संपूरक कोण के मान का दो गुना है, इसको क्या करते हैं, दो गुना कर देते हैं। यानी थीटा बराबर क्या हो गया, दो को एक सौ अस्सी से गुना करेंगे तीन सौ साठ, और दो को थीटा से गुना करेंगे तो माइनस दो थीटा। अब ये माइनस अब बराबर के इधर आएगा क्या हो जाएगा प्लस में, तो थ्री थीटा बराबर तीन सौ साठ, तो थीटा बराबर कितना आ गया, इसको काटेंगे एक सौ बीस बार में, यानी थीटा बराबर कितना आ गया एक सौ बीस डिग्री। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री, जो ए नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल बोल रहा है इकतीस नंबर, नीचे दी गई आकृति में एक्स वाई और एम एन बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती हैं, तो पी ओ वाई का मान नब्बे डिग्री दिया हुआ है और ए अनुपात बी दो अनुपात तीन है, तो सी का मान क्या होगा, निकालते हैं दोस्तों इसको।
कोण पी ओ वाई का मान कितना दिया हुआ है, नब्बे डिग्री दिया हुआ है, यानी ये नब्बे डिग्री हो गया, ये नब्बे डिग्री हो गया। अब दोस्तों क्या करते हैं, एक सरल रेखा पे कितना डिग्री का कोण बनता है, 180 डिग्री का कोण बनता है, जिसमें से ये कोण नब्बे डिग्री दिया हुआ है तो ये बचा पूरा वो क्या हो जाएगा, पूरा नब्बे डिग्री हो जाएगा, नब्बे डिग्री हो जाएगा। जिसमें से ए और बी का अनुपात दिया हुआ दो अनुपात तीन, यानी मान लेते हैं ए और बी, ए को मान लेते हैं टू एक्स और बी को मान लेते हैं थ्री एक्स, तो क्या हो जाएगा two x plus three x बराबर कितना हो गया नब्बे डिग्री, यानी फाइव एक्स बराबर नब्बे डिग्री, तो एक्स बराबर कितना निकल गया अठारह डिग्री, एक्स बराबर कितना निकल गया अठारह डिग्री। तो ए का मान अगर पूछेगा तो ए का मान कितना हो जाएगा अठारह दूनी छत्तीस और बी का मान कितना हो जाएगा अठारह तिया चौवन, तो ए का मान छत्तीस डिग्री हो गया ये, और ये कितना हो गया चौवन डिग्री। टोटल दोनों जोड़ेंगे कितना हो जाएगा नब्बे डिग्री हो जाएगा। अब दोस्तों क्या करते हैं, फिर एक सरल रेखा दिया हुआ है एम एन, एम और एन दिया हुआ है, ठीक है, जिसमें से एम और एन दिया हुआ है, इसको इस तरह बनाते हैं जिस तरह फिगर में दिया हुआ है, एम और ये एन दिया हुआ है, ठीक है। ये कोण निकालना है हमको, निकालने क्या बोल रहा है, सी का मान निकालना है, ठीक है ना। ये सी है, जिसमें से ये कितना दिया हुआ है चौवन डिग्री दिया हुआ है, ये चौवन डिग्री दिया हुआ है, और जानते हैं कि सरल रेखा पर 180 डिग्री का कोण बनता है, ये चौवन है तो ये कितना बच जाएगा 126 डिग्री। सी का मान कितना निकल गया 126 डिग्री, जो कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है 126 डिग्री, डी नंबर ऑप्शन में है, इसका राइट आंसर हो जाएगा 126 डिग्री। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर, बत्तीस नंबर सवाल। बत्तीस नंबर सवाल क्या बोल रहा है, नीचे दी गई आकृति में यदि A B parallel to C D और C D parallel to E F और वाई अनुपात जेड बराबर तीन अनुपात सात हो तो एक्स का मान क्या होगा, ठीक है। इसका एक्स का मान निकालना है, एक्स का मान क्या हो जाएगा दोस्तों 126 डिग्री, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर, तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर बोल रहा है त्रिभुज के तीन कोणों का अनुपात एक अनुपात तीन अनुपात पाँच हो तो सबसे बड़े कोण का मान क्या होगा। तो त्रिभुज के तीन कोणों का अनुपात दिया हुआ है एक अनुपात तीन अनुपात पाँच, त्रिभुज के तीन कोणों का योग क्या होता है 180 डिग्री, तो क्या हो जाएगा x plus three x plus five x, ratio में दिया हुआ है इसलिए एक्स मान लिए, x plus three x plus five x बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। अब जोड़ते हैं पाँच तीन आठ और एक नौ, नौ एक्स बराबर क्या हो गया एक सौ अस्सी डिग्री, तो एक्स बराबर क्या हो गया बीस डिग्री। तो बड़ा कोण का मान पूछ रहा है, बड़ा कोण कौन सा है पाँच, यानी फाइव एक्स दिया हुआ है तो पाँच को बीस से गुना करेंगे, पाँच बीस है सौ, इसका क्या आ जाएगा सौ डिग्री हो जाएगा, बड़े कोण का मान सौ डिग्री हो जाएगा, ठीक है, जो मेरा ऑप्शन ए में दिया हुआ है सौ डिग्री। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर, चौंतीस नंबर, किसी त्रिभुज में अधिक से अधिक कितने न्यून कोण हो सकते हैं, किसी त्रिभुज में अधिक से अधिक कितने न्यून कोण हो सकते हैं, तो तीन न्यून कोण हो सकते हैं, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है तीन न्यून कोण, कौन साठ डिग्री, साठ डिग्री और साठ डिग्री, तीन न्यून कोण हो सकते हैं।
चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। चौंतीस, पैंतीस नंबर सवाल क्या बोल रहा है दोस्तों? पैंतीस नंबर सवाल अधूरा दिया हुआ है तो इसका आंसर हम निकाल नहीं सकते हैं। पैंतीस नंबर सवाल को हम आंसर निकाल नहीं निकाल सकते हैं। और छत्तीस नंबर सवाल भी अधूरा है, इसका भी आंसर हम नहीं निकाल सकते हैं। चलते सैंतीस नंबर सवाल में, किसी त्रिभुज की बराबर कोणों की सम्मुख भुजाएं क्या होती है? तो बराबर होती है। किसी त्रिभुज की बराबर कोणों की सम्मुख भुजाएं क्या होती है? बराबर होती है, इसलिए इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलते हैं अड़तीस नंबर सवाल की ओर। अड़तीस नंबर सवाल भी अधूरा है दोस्तों, इसमें सवाल समझ में नहीं आ रहा है तो इसका आंसर हमको भी नहीं पता। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। उनचालीस नंबर सवाल, नीचे दी गई आकृति में एडी भुजा बीसी के लंब समद्विभाजक है, लंब समद्विभाजक है, तो त्रिभुज एबीडी तथा त्रिभुज एसीडी सर्वांगसमता के किस नियम से सर्वांगसम होंगे? तो क्या हो जाएगा, एक साइड दिया हुआ है, एक एंगल दिया हुआ है, एक साइड दिया हुआ है, इसमें भी एक साइड दिया हुआ है, एक एंगल दिया हुआ है, एक साइड दिया हुआ है, तो क्या हो जाएगा, एस ए एस नियम से हो जाएगा। ठीक है, इसका राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, एस ए एस नियम से। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। चालीस नंबर, चालीस नंबर क्या बोल रहा है, किसी सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भुजा क्या होते हैं? किसी सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भुजा बराबर होते हैं। याद रखना है, किसी सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भुजा बराबर होते हैं। तो दोस्तों ये था आपके मैथ के सेट टू के सभी 40 प्रश्नों का उत्तर। इससे पहले के वीडियो में सेट वन के सभी 40 प्रश्नों का हल इस यूट्यूब चैनल में अपलोड कर दिया गया है, उसे भी आप लोग एक बार जरूर देख लीजिएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।